हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. दोस्तों, पेट्रियाटिक वीक चल रहा है, एक के बाद एक ऐसा कंटेंट आ रहा है जो आपको जो जज्बा है देश के लिए वो बिल्कुल स्काई हाई कर देता है। तो अभी आपने देखा कि शेरशाह ने किस तरीके से बिल्कुल दिल के अंदर घर कर दिया। फिर उसके बाद आपने अभी देखी होगी एक और movie Bhuj the pride of India. Amazing story again. Execution के बारे में हम बात नहीं करेंगे <laughs> क्योंकि हम उसके बारे में ऑलरेडी बहुत वीडियो बना चुका हूँ मैं, मैंने कंपैरिजन वीडियो से लेकर रिव्यू वीडियो सब कुछ बनाया ही है। अब हम बात करने वाले दोस्तों Mx player पे एक और नई सीरीज आई है जिसका नाम है POW Bandi Yuddh Ke। और वो जो सीरीज आई है दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा मुझे लगा इम्पैक्टफुल है और इसके बारे में बात करनी चाहिए। वैसे तो देखो इस सीरीज का जो मेरे को ऐसा लगता है कि काफ़ी ज़्यादा वाइड रीच होना चाहिए, क्योंकि Mx player का जिस तरीके से बहुत ज़्यादा प्रचार हो रहा है, क्योंकि वो ऐसा ओ टी टी प्लेटफॉर्म है जो कि फ्री है अभी आज की डेट के अंदर। एक दो बीच में ऐड आती हैं देखते टाइम, बट लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद वो इसी वजह से ही आ रहा है क्योंकि फ्री हो जाता है, आप कंटेंट देख पाते हो और ठीक ठीक बीच में कंटेंट आता है। और फिरंगी जो कंटेंट है वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छा आ रहा है, जो हिंदी डब में आ रहा है। आप हमेशा हिंदी और local language, even Punjabi languages में अंग्रेजी मूवीज़ जो हैं <laughs> डब होके आ रही हैं। But coming back to POW, जिस तरीके की सीरीज़ है काफ़ी इम्पैक्टफुल है, जहां पर आपने शायद विक्रम बत्रा जी की कहानी सुनी होगी कि हमने कारगिल वॉर जीत ली, बट साथ ही साथ में इसमें इस तरीके का दिखाया गया कि शायद दो सोल्जर्स को पाकिस्तान ने कैप्चर कर लिया था, बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया। तो जो जर्नी दिखाई गई है कि जो विनिंग के बाद अचानक से जो टॉर्चर हुआ इनके साथ और किस तरीके से हुआ, वो आपके रोंगटे खड़े कर देगा। काफ़ी रियल है। उनको नहाने को नहीं मिलता है, उनको किस तरीके से टॉर्चर किया जाता है और उनके जो मनोदशा हो जाती है वो बड़ी कंफ्यूज स्टेट में हो जाती है। तो चाहे वो सत्यदीप मिश्रा हो, चाहे वो purab kohli हो, जो उनकी हालत हो जाती है, फिजिकल एट्रीब्यूट्स भी बिल्कुल ही चेंज हो जाते हैं, बहुत ही वो कमज़ोर और बिल्कुल सोल्जर जैसे पहले जैसे दिखते थे और बाद में जैसे हो जाते हैं। जैसे रणदीप हुड्डा ने भी एक मूवी के लिए ये ट्रांसफॉर्मेशन किया था, बिल्कुल वैसा ही है, काफ़ी कंपेरेबल है, काफ़ी डार्क और ग्लूमी वो वाले सीन है, तो आपको बहुत डिस्टर्बिंग लगते हैं। और साथ ही साथ में इन्होंने क्या किया है कि आर्मी की लाइफ और पॉलिटिकल सिनेरियोज वो दिखाया है, और पैरेलली एक और इन्होंने वर्ल्ड दिखाया है जो कि बहुत बढ़िया किया है, वो है इन लोगों के परिवार। अब इन लोगों के परिवारों के ऊपर क्या बीतती है और उनकी क्या मनोदशा है। और जो डायलॉग आता है श्रद्धा मृदुल का कि पाकिस्तान ने हमें इन लोगों से दूर रखा है और आप भी ये कर रहे हो, अभी आप कौन है। होता कुछ यूं है कि ये जो सोल्जर्स कैप्चर हुए जाते हैं इनको पाकिस्तान जो है वो छोड़ देता है, और साथ ही साथ में ये डाउट क्रिएट हो जाता है इंडियन आर्मी के पास, और थोड़ा पॉलिटिकल सिनेरियो भी बन जाता है कि इनको छोड़ा क्यों है, क्या इनको जेन्युइनली छोड़ दिया गया है because they wanted to have good relationship with India Pakistan, या फिर कुछ ऐसा हुआ है कि इनका माइंड वॉश कर दिया है, अब they are almost like a person who is working for Pakistan and against India. तो वो इनकी इंट्रोस्पेक्शन करना शुरू कर देते हैं, इन्वेस्टिगेशन शुरू करना करना शुरू कर देते हैं, uh, काफ़ी हद तक ह्यूमिलेट करते हैं, क्योंकि ये एक्चुअली में तो हैं तो वॉर हीरोज। वॉर हीरोज को इस तरीके से ह्यूमिलेट होते हुए देख के आपको थोड़ा सा अजीब भी लगेगा, बुरा भी लगेगा, आपको अपने सोल्जर्स के ऊपर भी गुस्सा आएगा। पर एट the same time ना ये जो सीरीज है वो बैलेंस बनाती है कि अगर आप इस नजरिए से देखें कि सोल्जर बड़ा नहीं है, कंट्री बड़ी है, अभी तक हमने सोल्जर्स की कहानी देखी जो अभी मूवीज रिलीज हुई है, पर यहाँ पर उन्होंने थोड़ा सा बोला कि देश और भी ऊपर है और देश ऊपर है इसलिए हमें हर तरीके से अपने आप को सेफ गार्ड रखना है, हर प्रिकॉशन लेनी है। तो हमें ये भी जानना है कि क्या ये सोल्जर जो है किसी तरीके से कहीं मनूवर तो नहीं कर दिया गया है, मनूवर मतलब किसी और दिशा में तो नहीं इसका दिमाग भटका दिया गया है। तो इस तरीके से भी होता है कई बार आपको पर्सनल रीजंस की वजह से इतना ज़्यादा डरा दिया जाता है कि फिर आप बोलते हो कि आप हमारे लिए ही काम करो। ये सारी चीज़ों का यहाँ पर ध्यान रखा गया है कि एक बैलेंस अप्रोच लेके कैसे चला जा सकता है। ये किसी के भी प्रो और किसी के भी अगेंस्ट नहीं है, तो ये जो बैलेंस अप्रोच लिया है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। ये दोस्तों वैसे पाँच साल पहले ही आ चुकी है ये सीरीज़। ये कुछ 110 120 एपिसोड हुआ करते थे स्टार के ऊपर। मैंने तब देखी नहीं थी और जब मैं रिसर्च कर रहा था इसके ऊपर तो मुझे पता चला कि इसको स्टार पे पहले ही दिखाया हुआ है। यहाँ पर ये कुछ चालीस एक एपिसोड आने वाले हैं इसके Mx player के ऊपर, जिसके दस एपिसोड ऑलरेडी आ चुके हैं। काफ़ी टाइट इंट्रीगिंगनेस बनाते हुए इसका सस्पेंस बनाया हुआ है। आप सोच में ही रहोगे कि सोल्जर्स का मन बदला है कि नहीं बदला है, कि वो अभी भी इंडिया के साथ हैं कि नहीं है, ऐसा अभी तक बना हुआ है। और बैकग्राउंड क्या है, क्यों पाकिस्तान ने उनको छोड़ा है, ये सारी चीज़ें अभी तक सस्पेंस बना हुआ है। बाकी चाल तीस और एपिसोड इसके आने वाले हैं, तो मान लीजिए अनदर थर्टी डेज के अंदर ये सीरीज कंप्लीट होगी। हर रोज एक एक एपिसोड और आएगा। पहले दस का इन्होंने अच्छा खासा तामझाम कर दिया, आज ग्यारहवां एपिसोड आएगा। तो आप इसको देखो तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रही है। मैंने अभी इसके शुरू के छः या सात एपिसोड देखे, छः एपिसोड देखे और मुझे काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया है इसको देखते हुए। मैं इसको कंटिन्यू करूँगा। और मैं जब छत्रसल देख रहा था तो छत्रसल जो Mx player की लास्ट आई थी वो भी काफ़ी अच्छी थी, पर मेरे को बीच में फिर उनको छोड़नी पड़ी क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि शायद एक्टर्स अपना रोल ढंग से नहीं निभा रहे हैं, एक्सेप्ट आशुतोष राणा। और थोड़ी ड्रैग लंबी लगी, मुझे लगा कि शायद उसमें इतना ज़्यादा दम नहीं है, तो मैंने बीच में छोड़ दी। तभी मैंने उसका रिव्यू भी सिर्फ पहले एपिसोड का डाला और फिर उसके बाद डाला नहीं मैंने कोई भी रिव्यू, बट इसका मैं पूरा डालूंगा, मैं रोज़ देखूंगा इसका एक एपिसोड। और आज मैंने एक रिव्यू बनाया है और एक मैं रिव्यू बनाऊंगा तीस दिन बाद इसका पूरा एज अ होल, ये सीरीज़ कैसे शेप अप हुई है, कैसे इसकी शार्प एडिटिंग करके 110 120 एपिसोड्स को काट के इन्होंने बहुत शार्प तरीके से 40 एपिसोड कैसे बनाए। अच्छा होगा जानना। और एक काफ़ी लेसन है कि अगर कोई ऐसी टीवी कई बार सीरियल्स या फिर कुछ ऐसा बन जाता है पुराने टाइम के अंदर जो अहेड ऑफ इट्स टाइम होता है, तो उस टाइम पे नहीं चलता बट अब चल सकता है। जैसे मैं एक मूवी के बारे में बात करते थे, लम्हे लम्हे अहेड ऑफ इट्स टाइम थी, शायद अब रिलीज होती तो क्या सुपर डुपर हिट होती, तो उस जमाने में थोड़ी सी फेल हो गई। बट उसी तरीके का सिनेरियो थोड़ा एडिट करके थोड़ा और रेलेवेंट बना के कैसे अच्छी स्टोरीज दोबारा बता सकते हैं। तो मिलते हैं एक और रिव्यू एक और अपडेट के साथ, बने रहिए। और अगर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए with all notification on. Bye bye.